हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और Bollywood की लेटेस्ट खबरों के साथ मैं मिथिलेश निषाद आपका स्वागत करता हूं। हो जाएं तैयार, आज होने वाली है केजीएफ चैप्टर टू की रिलीज डेट की घोषणा। यश और संजय दत्त की most awaited film KGF chapter two साल 2021 में आने वाली है, जिसकी घोषणा निर्माताओं द्वारा हाल ही में की गई थी और अब हम इस मेगा स्टार की रिलीज डेट जानने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म केजीएफ ने 2018 में प्रशंसकों की एक लहर के साथ बेंचमार्क स्थापित कर दिया था, जिसकी वजह से दर्शक लगातार फिल्म के दूसरे भाग पर नज़र टिकाए हुए थे और अब फिल्म की रिलीज डेट सभी अटकलों पर पूर्ण विराम लगा देगी। यह बड़ी घोषणा आज शाम साढ़े छः बजे होगी। शरमन जोशी के पिता अरविंद जोशी का निधन, नानावटी हॉस्पिटल में ली थी आखिरी सांस। Bollywood एक्टर शरमन जोशी के पिता अरविंद जोशी का निधन हो गया है। उन्होंने आज यानी 29 जनवरी को नानावटी हॉस्पिटल में आखिरी सांस ली। ट्रेड एनालिस्ट कोमल नाहटा ने जानकारी दी है कि अरविंद जोशी का मुंबई के नानावटी हॉस्पिटल में निधन हो गया है। अरविंद जोशी के निधन पर अभिनेता परेश रावल ने भी शोक व्यक्त किया है और इंडियन थिएटर के लिए एक बड़ा नुकसान बताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, इंडियन थिएटर को अपूरणीय क्षति, बेहद दुख के साथ हम जाने माने अभिनेता अरविंद जोशी को अलविदा कह रहे हैं। एक स्टालवार्ट बहुमुखी अभिनेता, ये वो शब्द हैं जो उनके बारे में सोचते हुए मेरे दिमाग में आते हैं। वर्ल्ड के टॉप टेन सेक्सिस्ट सुपर मॉडल की लिस्ट में उर्वशी राउतेला ने कराया अपना नाम दर्ज। Bollywood actress Urvashi Rautela talented actress में से गिनी जाती हैं। उर्वशी राउतेला पहली इंडियन एक्ट्रेस है जिन्होंने साल 2021 में वर्ल्ड की टॉप टेन सेक्सिस्ट सुपर मॉडल की लिस्ट में अपना नाम दर्ज कराया है। बता दें, उर्वशी ने हाल ही में बिलेनियर मुकेश अंबानी के जियो स्टूडियोज के साथ तीन फिल्मों को साइन किया। ऋतिक और दीपिका को लेकर बनेगी रामायण, 300 करोड़ में मधु मंटेना करेंगे प्रोड्यूस। पिछले काफ़ी समय से रामायण पर फिल्में बनाए जाने की चर्चा है। प्रभास और सैफ अली खान को लेकर पहले ही आदि पुरुष की घोषणा हो चुकी है। अब खबर यह है कि प्रोड्यूसर मधु मंटेना भारी भरकम बजट के साथ रामायण पर फिल्म बनाने जा रहे हैं, जिसमें ऋतिक रोशन, दीपिका पादुकोण को राम और सीता के लीड रोल में लिया जाएगा। क्या कैटरीना ने नई तस्वीर में विक्की कौशल को गले लगाया है? कैटरीना कैफ और विक्की कौशल एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। गुरुवार को हैशटैग कैटरीना कैफ ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा। कैटरीना ने एक व्यक्ति को गले लगाते हुए तस्वीर साझा की है, जिसे प्रशंसक विक्की कौशल मान रहे हैं। Bollywood अभिनेत्री ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक तस्वीर साझा की है, जिसमें वह एक व्यक्ति को गले लगाते हुए देखी जा सकती है। कैटरीना ने फोटो पर नीले रंग के तितली फिल्टर का उपयोग किया। छवि में केवल कैटरीना का चेहरा देखा जा सकता है।